दिल से सोल्जर, दिमाग से शैतान है हम, बच के रहना हमसे, हिंदुस्तान है हम। दोस्तों, Bade Miyan Chote Miyan updated advance booking का हमारा एक और ज़बरदस्त एपिसोड। जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा कि गाइज ये मूवी अब सीधे तौर पे 11 तारीख यानी कि ईद फेस्टिवल में दोस्तों रिलीज़ होगा। अब पेड प्रीव्यूज़ ख़त्म, यानी कि गाइज यहाँ पे सीधा हॉलीडे। तो भाई इसको अब एडवांस बुकिंग में दोस्तों किस तरीके का मतलब गाइस कलेक्शन मिल रहा है, क्या यहाँ पे हॉलीडे का फ़ायदा हो रहा है या नहीं, वहीं क्या ये करोड़ में पहुंची या नहीं। क्योंकि गाइस इससे पहले जब मैं आया था पाँच बजे तो उस वक्त हमने लगभग साठ बासठ लाख रुपए की दोस्तों बातें कही थी, और अब इस वक्त ये कहाँ पहुँच गई। और बुक माई शो इंटरेस्ट में भी दोस्तों काफ़ी तेज़ी देखने को मिला। इवन अक्षय कुमार भी दोस्तों दुबई में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। बाकी गाइज यहाँ पे लंदन में भी भाई परफॉर्मेंस चल रहा है इस मूवी के गाने के ऊपर। तो गाइज काफ़ी अच्छा हिसाब किताब है, प्रमोशन काफ़ी तगड़ा चल रहा है। तो देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि गाइज यहाँ पे अभी मेरे पास एडवांस बुकिंग के क्या रिपोर्ट है और ये मूवी दोस्तों क्या लगता है। अब यहाँ पे आके मुझे अपना मुंह खोलना ही पड़ेगा कि ये आखिर कितना कलेक्शन करेंगे, इस वक्त के हिसाब से क्या एक्सपेक्टेशन दोस्तों हमारी होनी चाहिए। क्योंकि यहाँ पे जो मेकर्स हैं दोस्तों वो बच गए भाई साहब, आप लोग कह सकते हो कि बच गए। ये प्री ईद को अपनी मूवी को रिलीज़ करते और छुट्टी गाइज होती नहीं। इवन गाइज यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि चांद रात के दिन आ, बहुत मुश्किल होता है गाइज मतलब किसी मूवी का कलेक्शन करना। हालांकि गाइज इससे पहले आ, सलमान खान ने तो भाई इन्हीं दिन गाइज कह सकते हैं कि लाइन लगाई बॉक्स ऑफिस में कलेक्शन की, लेकिन यहाँ पे अब ये मूवी सीधा ईद के दिन रिलीज़ हो रही है। तो गाइज क्या अमाउंट आता हुआ दिखाई दे रहा है, हम हम अपने जहन में क्या रखें, तो कर लेंगे ना बात। तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको इस तरीके के वीडियोस मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. देखो भाई यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले बताना चाहता हूँ कि गाइज इस मूवी का जो बुक माई शो इंटरेस्ट है ये बहुत तेज़ी से रफ्तार में भाग रहा है। लास्ट टाइम जब आए थे तो 174 कुछ था, तो अभी गाइज 180 मतलब 180 के यानी कि एक लाख अस्सी हज़ार से भी दोस्तों ऊपर जा चुका है। और गाइज यहाँ पे 24 घंटे में 10,000 टिकट सोल्ड आउट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। वो अलग बात है कि दोस्तों ये 1000 में होना चाहिए, मतलब एक घंटे में 10,000 होना चाहिए था, लेकिन मेरे हिसाब से मे भी शायद गाइज आपको कल शाम को ये नज़ारे भी देखने को मिल सकते हैं। लेकिन बहरहाल अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि इसकी एडवांस बुकिंग गाइज किस तरीके से हुई और हमारे एक्सपेक्टेशन कितने हैं, स्क्रीन कितना दोस्तों इसको मिलता हुआ दिखाई दे सकता है। अभी गाइज यहाँ पे अगर हम लोग बात करें बिल्कुल ही अपडेटेड दोस्तों, यहाँ पे कोई आ, कह सकते हैं कि गाइज यहाँ पे हम लोग पुराने आपको डाटा नहीं देंगे, बिल्कुल अपडेटेड दोस्तों ये डाटा है। हालांकि ये हर घंटे दोस्तों चेंज हो रहा है और अभी वैसे करोड़ तो नहीं हुआ, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आज रात के 12 बजे तक गाइज ये 1 करोड़ रुपए की एडवांस बुकिंग कर लेगी। लेकिन 1 करोड़ नहीं हुआ तो फिर कितना हुआ है? तो गाइज अगर हम लोग यहाँ पे हिंदी के टूडी वाले वर्जन की बात करते हैं तो आधा करोड़। जहाँ गाइज यहाँ पे 52 लाख रुपीज़ हिंदी के टूडी वाले वर्जन ने जमा करके दे दिया है।
और लास्ट टाइम मैंने गाइस पच्चीस हज़ार टिकट सारे वर्जन के मैंने बताए थे, लेकिन अभी यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि साढ़े बाईस हज़ार सिर्फ टू डी वर्जन का है। रुको ज़रा, सब्र करो। अगर शोज़ की बात करें तो भाई लगभग अट्ठाईस सौ शोज़ हैं, दो हज़ार आठ सौ। अभी अगर हम लोग थ्री डी वाले वर्जन की दोस्तों बात करते हैं, थ्री डी वाला वर्जन, तो आप लोग कह सकते हो कि गाइज लगभग भी लगभग तैंतीस लाख रुपए। जहाँ गाइज थर्टी थ्री लाख रुपीज़ इसके हिंदी के थ्री डी वाले वर्जन में दोस्तों जमा कर लिया है। और जो टिकट सोल्ड आउट हुआ है वो समथिंग अराउंड आप लोग कह सकते हो कि लगभग ग्यारह हज़ार और पाँच सौ कुछ हैं। जहाँ गाइज ग्यारह हज़ार पाँच सौ कुछ हैं। और अगर हम लोग शोज़ की बात करते हैं तो भाई लगभग दो हज़ार के करीब कुछ शोज़ हैं। अगर गाइज यहाँ पे हम लोग आईमैक्स वर्जन की बात करते हैं तो भाई साहब यहाँ पे साढ़े तीन सौ टिकट बुक हुए हैं, मानना पड़ेगा। हालांकि गाइज दस तारीख के लिए भी पाँच सौ सात सौ टिकट सोल्ड आउट हो गए थे और एडवांस बुकिंग लगभग डेढ़ लाख से ऊपर की गाइज कुछ हो गई है, आप लोग कह सकते हो। और अगर हम शोज़ की बात करते हैं तो पूरे देश भर से थर्टी शोज़ है। I max three D, I max two D वाले वर्जन की बात करते हैं तो ऐसा कोई रिपोर्ट्स नहीं है। अभी गाइज यहाँ पे इसके तमिल वर्जन को भी गाइज काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। तेलुगु का ऐसा रिस्पांस नहीं है जितना तमिल को। दो लाख रुपए कुछ जमा कर लिया भाई तेलुगु से, और लगभग भी लगभग आप लोग कह सकते हो कि बाईस सौ कुछ कुछ गाइज टिकट सोल्ड आउट हो गए और शो सिक्सटी नाइन है। तेलुगु की बात करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों दो सौ कुछ टिकट सोल्ड आउट हुए हैं और जो शोज़ हैं एक सौ चालीस है। बाकी मलयालम का तो कोई रिपोर्ट आया ही नहीं है। तो guys total ticket sold out की अगर मैं आप, आपको बात बताऊं तो सैंतीस हज़ार। जी गाइज thirty seven thousand. Last time हम लोग जब आए थे तो चौबीस पच्चीस हज़ार हुए थे। तो गाइज ये काफ़ी अच्छा इंक्रीज़ हुआ है, ऑल लैंग्वेज मिला के बता रहा हूँ मैं, सभी लैंग्वेज और सभी वर्जन सैंतीस हज़ार टिकट सोल्ड आउट हो गए। जी गाइज ये बहुत अच्छा नंबर है भाई, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा तो नहीं है यार, माफ़ करना, बहुत अच्छा मैं जज्बाती हो गया। लेकिन यहाँ पे कहने की बात यह है कि भाई आ, ये गाइस जो मूवी है मुझे लग रहा है कि अब वर्ड ऑफ माउथ या फिर स्पोर्ट टिकट जो होगा उसके हिसाब से चलेगी, यानी कि गाइस लोग जाएंगे और बुक करेंगे। क्योंकि गाइस देखो यहाँ ये जो मूवी है अब नॉन हॉलीडे का भी बहाना नहीं रहा भाई, उस दिन सरकारी छुट्टी है भाई, ईद का फेस्टिवल है, और कहीं ना कहीं यहाँ पे गाइस मुझे लगता है कि अभी तक लाख टिकट तो सोल्ड आउट हो जाना चाहिए था। क्या बचा है अब हाथ में, क्या है भाई? आज का पूरा दिन ख़त्म ही समझो, रात तक शायद ये एक करोड़ एक करोड़ दस लाख तक करेगी बारह बजे तक, लेकिन फिर कल आखिरी दिन क्या गाइस, कल पूरे आ, मतलब गाइस कल लास्ट डे है, क्या कल हम लोग दो तीन करोड़ की एडवांस मान सकते हैं? चार पाँच करोड़ रुपए की एडवांस बुकिंग होगी तो वो रिस्पेक्टफुल एडवांस बुकिंग कहा जाएगा। लेकिन देखते हैं भाई क्या होता है, क्योंकि गाइस शैतान ने कह सकते हैं कि साढ़े चार करोड़ की एडवांस बुकिंग कर ली थी। इवन गाइज अभी जो जो लड़कियों वाली मूवी क्रू, उसने भी गाइज लगभग ढाई करोड़ की एडवांस बुकिंग कर ली थी। तो गाइज ये देखना पड़ेगा कि यार बहुत बड़ी बजट की मूवी है गाइज, यहाँ पे एडवांस उतने खास नहीं हो रहे। लेकिन शोज़ की बात करते हैं तो गाइज शोज़ कम है अभी मेरे हिसाब से। अगर इसके मैक्सिमम शोज़ खुले होते और तब एडवांस इतना होता तो हम लोग थोड़ा चिंता चिंता का विषय होता उस वक्त। लेकिन अभी पाँच हज़ार ही गाइज कुछ शोज़ खुले हैं, ये बारह तेरह हज़ार शो जाएंगे, देख लेना।
तो यहाँ पे टोटल गाइज एडवांस बुकिंग लगभग भी लगभग आप लोग 87 लाख रुपीस मान सकते हो, 80 और सात सतासी लाख रुपए। अभी भी 12-13 लाख रुपए रहता है करोड़ होने में, लेकिन मुझे उम्मीद है ग्यारह बारह बजे तक हो जाएगा या फिर उससे पहले ही हो जाएगा। अगर हम लोग दोस्तों शहर वाइज ऑक्यूपेंसी की बात करते हैं तो आप लोग कह सकते हो कि दिल्ली लगभग 200 प्लस गाइज शोज़ हैं और टू डी वाले वर्जन की बात कर रहा हूँ बीस हाउसफुल है और पाँच फीलिंग फास्ट। मुंबई की बात करते हैं तो भाई 170 शोज शोज दोस्तों अभी जो एग्जीबिटर्स है, थिएटर ऑनर्स है, वो सोच रहे हैं कि मैदान को दिया जाए या फिर बड़े मियाँ छोटे मियाँ को। मुझे लग रहा है कि guys end of the guys day ये बड़े मियाँ छोटे मियाँ ही गाइज लगभग तीस परसेंट या चालीस परसेंट ज़्यादा शो लेके रहेगी। तो इस तरीके के गाइज कुछ हिसाब किताब है। अभी मैं अगर गाइज आपको बताऊं कि मुझे क्या लग रहा है, अभी जो एडवांस हुआ है करोड़ भी नहीं हुआ है, लेकिन हो जाएगा एक घंटे बाद। मुझे क्या लग रहा है कि ये मूवी कितना करेगी दोस्तों, क्या एक्सपेक्टेशन है हमारी, मेरी स्पेशली क्या एक्सपेक्टेशन है। तो भाई मैंने शुरुआत में तो सोचा था कि यार ये मूवी कम से कम दस करोड़ की तो एडवांस करेगी, लेकिन गाइज यहाँ पे अक्षय कुमार, टाइगर श्रॉफ पिछली जो काम करके आए हैं, उनकी जो मूवीज़ है वो उतनी गाइज चली नहीं है। तो ऐसे में अब लग रहा है कि गाइज लोग मूवी का रिव्यूज़ देखेंगे, मूवी अच्छी होगी तो गाइज घर से निकलेंगे और कहीं ना कहीं वर्ड ऑफ माउथ अगर पॉजिटिव रहा तो गाइज डेफिनेटली ये मूवी उठेगी। लेकिन अभी लोग सोच रहे हैं कि रिव्यूज़ पे देख रिव्यूज़ देखा जाए इसका। तो मुझे लगता है कि गाइज मान के चलो अगर ये movie positive word of mouth लेके आती है, मूवी को अच्छा रिस्पांस मिलता है, ऐसा नहीं कि पाँच में से साढ़े चार, चार, साढ़े तीन स्टार तक गाइज चल जाएगा, तीन साढ़े तीन, क्योंकि ये एक्शन मूवी है तो साढ़े तीन स्टार गाइज आप लोग समझ लो कि काफ़ी ठीक नंबर होगा इसका रेटिंग का। लेकिन हम तो उम्मीद करेंगे कि यार ये अच्छी निकले, बहुत ज़बरदस्त, साढ़े चार या चार स्टार निकले, लेकिन वक्त बताएगा। लेकिन साढ़े तीन पहले इतना तो आना चाहिए। लेकिन अगर गाइज ये इतना स्टार लाती है, साढ़े तीन स्टार मतलब गुड यहाँ पे रिव्यूज़ आते हैं, तो मुझे लग रहा है कि दोस्तों ये जो मूवी है भाई बड़ी बड़ा हॉलीडे है गाइज, तो कहीं ना कहीं बीस करोड़ दोस्तों मैं एक्सपेक्टेशन लेके चल रहा हूँ, बीस करोड़। चाहे मान के चलो कि गाइज ये जो मूवी है एडवांस बुकिंग में तीन करोड़, चार करोड़, पाँच करोड़ करे, कितना भी कम करे, ये ओपनिंग बीस करोड़ से ऊपर लेके रहेगी अगर मूवी के रिव्यूज़ अच्छे आते हैं तो। अब खुदा ना खास्ता गाइज रिव्यूज़ मिक्स आ गए, मिक्स रिव्यूज़ में ऐसा होगा कि फैंस तो निकल जाएंगे, लेकिन गाइज जो न्यूट्रल ऑडियंस है, जो मन बना रहे हैं मूवी को देखने का, वो शायद कटेंगे और शायद ये मूवी फिर गाइज जाके बारह से पंद्रह करोड़ की ओपनिंग लेगी मिक्स रिव्यू के साथ। बैड रिव्यू की तो यार फिर तो क्या ही कहे, हालांकि हॉलीडे है तो दस करोड़ तो तब भी कमा लेगी, लेकिन मुझे नहीं लगता कि गाइस ये मूवी इतनी बैड रहेगी। एंटरटेनमेंट का फैक्टर रहेगा तो मूवी चलेगी ही चलेगी। बाकी क्या लगता है गाइस ये एंड ऑफ the day, ये कल रात को हम लोग इस वक्त कितने रुपए की एडवांस बुकिंग की बात कर रहे होंगे भाई साहब, बताना ज़रूर कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।